हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel LAN study में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं इतिहास की एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लाया हूं जो आपके सभी एग्जामों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। दोस्तों मैं इतिहास, सामान्य ज्ञान और विज्ञान की नई नई वीडियो लाता रहता हूं। अपने YouTube channel LAN study को सब्सक्राइब करें, शेयर करना, लाइक करना, बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे मैं नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों अपना एक वीडियो है History इतिहास, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो पूरी देखें, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। स्टार्ट करते हैं। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और अंग्रेजों के मध्य युद्ध किस सन में हुआ था? तो ये कब हुआ था? ऑप्शन नंबर डी अठारह सौ अट्ठावन को। अपना अगला है, कांग्रेस में गरम दल के संस्थापक कौन थे? तो ये थे ऑप्शन नंबर बी बाल गंगाधर तिलक। ये कांग्रेस में गरम दल के संस्थापक थे। अपना अगला है, अंग्रेजों से मुक्ति पाने के लिए आज़ाद हिंद की फौज की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी ऑप्शन नंबर डी चंद्रशेखर आज़ाद ने। भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था? तो ये था option number B Babur. Ibrahim Lodi को हराने के बाद बाबर प्रथम मुगल शासक बना था। अपना अगला है, भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना किस सन में हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन नंबर ए पंद्रह सौ छब्बीस में, पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद। हुमायूं ने शेरशाह सूरी पर किस सन में विजय प्राप्त की थी? तो ये की थी ऑप्शन नंबर सी पंद्रह सौ चालीस में। अपना अगला है, पानीपत का दूसरा युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो ये हुआ था ऑप्शन नंबर ए अकबर और हेमू के मध्य, हेम हेमचंद्र विक्रमादित्य के मध्य हुआ था। पहला युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य में। अपना अगला है, अकबर और महाराणा प्रताप के मध्य हुए युद्ध को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है ऑप्शन नंबर ए हल्दी घाटी का युद्ध। अपना अगला, किस बादशाह ने न्याय के लिए जंजीर लगवाया था? तो ये लगवाया था ऑप्शन नंबर डी जहांगीर ने। शाहजहां की बेगम मुमताज महल, जिसकी याद में ताजमहल बनवाया गया था, की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? तो ये कहाँ पर हुई थी? ऑप्शन नंबर सी बुरहानपुर। कहाँ पर हुई थी मृत्यु? बुरहानपुर पर मृत्यु हुई थी। औरंगजेब का मकबरा कहाँ पर है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी औरंगाबाद में। बाबर की पुत्री का क्या नाम था? तो ये था ऑप्शन नंबर बी गुलबदन बेगम।
फतेहपुर सीकरी शहर की शहर किस बादशाह ने बनवाया था? फतेहपुर सीकरी शहर किस बादशाह ने बनवाया था? तो ये बनवाया था ऑप्शन नंबर बी अकबर ने। अपना अगला है, ईस्ट इंडिया कंपनी टीपू सुल्तान पर किस सन में विजय प्राप्त की थी? तो ये की थी ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ बानवे में। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल का क्या नाम था? तो ये था option number A William Bentinck. William Bentinck इनका नाम था। अपना अगला है, निम्नलिखित में से किस राज्य ने अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया? तो ये किया था ऑप्शन नंबर सी गोलकुंडा ने यह सुनहरा अवसर जारी किया था अंग्रेजों के लिए। सलवाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? तो देखिए सलवाई की संधि जो हुई थी हुई थी ऑप्शन नंबर बी प्रथम एंग्लो मराठा युद्ध के बाद सत्रह मई सत्रह सौ बयासी को ये संधि हुई थी। इस संधि के द्वारा अंग्रेजों ने सलसेत और ब्रोच को अपने अधीन रखा था या अपने नियंत्रण में रखा था। ब्रिटिश भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस सन में स्थानांतरित की गई थी? तो ये की गई थी ऑप्शन नंबर ए 1911 में। ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत में पहला व्यापार केंद्र किस स्थान पर बना? तो ये बना था option number B Surat. East India company को भारत में व्यापार करने की अनुमति किस सन में मिली? तो ये मिली थी ऑप्शन नंबर ए सोलह सौ पच्चीस में। ईस्ट इंडिया कंपनी के भारत में आने के समय भारत में किस बादशाह का शासन था? तो किसका था? ये ऑप्शन नंबर डी जहांगीर। अपना अगला है, निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यूरोप को भारत में भारत से अवगत कराया था? निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले यूरोप को भारत से अवगत कराया था? तो ये कराया था option number A Sikandar Alexander. Sikandar के आक्रमण के दौरान पश्चिमी उत्तर भारत कितने राज्यों में विभाजित था? तो कितने राज्यों में विभाजित था ये? ऑप्शन नंबर सी अट्ठाईस राज्यों में विभाजित था। विक्रम संवत की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुई थी ऑप्शन नंबर डी सत्तावन ईसा पूर्व। शक संवत की शुरुआत कब हुई थी? तो ये कब हुई थी? अठहत्तर ईस्वी में।
गुप्त संवत की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुई थी 320 ईस्वी में। ह्यूनसांग भारत कब आया था? तो ये कब आया था? ये आया था ऑप्शन नंबर सी, सोलह से उनतीस से सोलह सौ पैंतालीस ईस्वी में। सोलह सौ बारह ईस्वी में अंग्रेजी बेड़े ने किस युद्ध में पुर्तगालियों को हराया था? तो हराया था ऑप्शन नंबर ए, सूरत के युद्ध में। अपना अगला है, जोधपुर की स्थापना एक राजपूत डैश ने चौदह सौ उनसठ में की थी। तो ये की थी ऑप्शन नंबर ए, राव जोधा ने। अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो ये कब पारित हुआ था? ऑप्शन नंबर सी, अठारह सौ अट्ठावन को। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? तो ये विख्यात ऑप्शन नंबर ए, पहली बार राष्ट्रगान गाया गया, पहली बार राष्ट्रगान गाया गया था। अपना अगला है, समुद्री व्यापार के संदर्भ में करताज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया जाता था? तो ये किया जाता ऑप्शन नंबर डी, पुर्तगाली के द्वारा। मुस्लिमों के लिए अलग मतदान दल के लिए मतदाता मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? तो ये जाना जाता है ऑप्शन नंबर सी, लखनऊ अधिवेशन 1916। भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? तो कहाँ पर की गई थी? ये की गई थी ऑप्शन नंबर ए, कोची में। निम्नलिखित में से किस राज्य ने अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया? तो ये किया था ऑप्शन नंबर सी, गोलकुंडा ने। दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, अपने YouTube channel lan study को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें।